क्या हुआ? किसान भाइयों, Rajesh Trivedi का नमस्कार। ये आइए हम आपको दिखाते हैं chamomile के बारे में। chamomile का फूल कैसे होता है। ये chamomile का फूल है और ये chamomile की फ़ार्मिंग हमने एक महीने दस दिन पहले यहाँ पे स्टार्ट की थी। हमने यहाँ नर्सरी डाली थी। नर्सरी डालने के बाद इसमें यहाँ पे इसका एक एकड़ का प्लांटेशन किया था। ये देखिए एक एकड़ का ये प्लांटेशन है और एक एकड़ से ऊपर ऊपर का ये प्लांटेशन यहाँ पे है, जो कि यहाँ के लिए बहुत ही बेस्ट फ़ार्मिंग है और यहाँ पे फ़र्स्ट टाइम ये फ़ार्मिंग हो रही है। chamomile के बारे में तो आप लोग जानते होंगे कि इसकी चाय बनती है और इसको चाय में यूज़ किया जाता है, medicinal में यूज़ किया जाता है और बाकी कॉस्मेटिक में यूज़ किया जाता है। ये आइए हम अपने हरीश सर से आप लोगों को मिलाते हैं। ये हरीश सर हैं जो कि chamomile की फ़ार्मिंग यहाँ पे स्टार्ट किए हैं।
नमस्कार।
तो आइए थोड़ा इनके इनसे इंट्रोडक्शन करें। सर कैसे हैं आप?
बढ़िया।
सर आज chamomile के फ्लावर की आपने तोड़ाई स्टार्ट किया है, आपको कैसा लग रहा है, कैसा फील हो रहा है?
हाँ जी हाँ जी। बहुत अच्छा बहुत अच्छा।
ये फ़ार्मिंग सर आप पहले भी किए हैं या फिर फ़र्स्ट टाइम आप कर रहे हैं?
नहीं नहीं, ये फ़र्स्ट टाइम हो रहा है हमारा।
फ़र्स्ट टाइम फ़ार्मिंग कर रहे हैं। आपने यहाँ पे कौन कौन सी फ़ार्मिंग किया है सर?
हमारी ये chamomile है, ashvgandha है, akarkara है, काहू है और एक नई मिल्क थिस्टल किए हैं और अभी हम सतावरी करने जा रहे हैं, नेपाली सतावर।
सतावरी सतावरी और sarpgandha करने जा रहे हैं।
हाँ दोनों।
अच्छा, ये सर chamomile के बारे में आप जानते हैं कि इसका यूज, इसका बेनिफिट क्या है?
हाँ हाँ।
तो सर क्या बताएंगे इसके बारे में हमारे फार West Bengal के या you farmer को?
देखिए, हम तो यही बोलेंगे कि हमारे ये West Bengal में बहुत सारे लैंड है जो अपलैंड है, यूज़ नहीं होते हैं, ठीक है, ऐसी वेस्ट पड़ा हुआ है, तो अगर उसमें ये chamomile अगर लगा दिया जाए तो बहुत ही अच्छा होगा।
अच्छा, chamomile का ऑयल का भी काम करेंगे, फ्लावर का भी काम करेंगे और सीड भी निकालेंगे, तीनों पे काम करेंगे।
सीड तीनों पे तीनों पे काम करेगा।
तो आप एक एवरेज पकड़ के चले हैं कि अगर हम ये अक्टूबर से लेकर के फरवरी फरवरी अक्टूबर में आप इसकी नर्सरी डालेंगे, नवंबर में आप प्लांटेशन करेंगे, लास्ट नवंबर में, और दिसंबर में इसको बिल्कुल रेडी करेंगे, तो दिसंबर से अप्रैल तक के बीच की फ़ार्मिंग क्या आपके हिसाब से ये बहुत ही सुपर फ़ार्मिंग है और हाईएस्ट इनकम देने वाली फ़ार्मिंग है, क्या आप ऐसा फील कर रहे हैं?
हम्म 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 हम्म। देखिए, हाईएस्ट अगर नहीं भी तो मोटा मोटी जो हम धान गेहूं ये सब जो करते हैं उससे बेस्ट होगी।
हाँ। और यहाँ इस ज़मीन पे धान गेहूँ हो नहीं सकता है क्योंकि
इस नहीं, इस पर कुछ भी धान गेहूं कुछ भी नहीं हो सकती है।
हाँ।
देखिए, काजू की बाग है ये वाली, हम्म, तो हम मल्टी क्रॉप कर रहे हैं इसमें, गोवा और काजू की खेत है।
हाँ, ये काजू की बाग है। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
हम्म।
तो आइए आपको हम दिखाते हैं कि ये chamomile की
ये देखिए, हमारे जो दीदी लोग हैं काम करते हैं, सभी एक्सपर्ट है इसमें, कैसे तोड़ना है किस तरह।
अच्छा अच्छा। ये ज़रा दिखाएंगे chamomile का ये ये जब फूल दिखाएंगे दीदी, ये हाँ, ये chamomile का देखिए इन लोगों ने फूल तोड़ा है और ये इतने डिस्टेंस से ये फूल उन्होंने तोड़ा है। काफ़ी बेस्ट क्वालिटी निकालती हैं। एक बार दीदी दिखें आपका भी, ये देखिए। और इसके बाद इसे सुखाया जाएगा और सुखाने के बाद फिर इसको ड्राई करके पैकेज में इसको पैक कर दिया जाएगा ताकि इसकी क्वालिटी अच्छी बनती रहे। ये मिल्क थ्रिस्टल और chamomile, यहाँ पे दो खेती हैं जो रनिंग में अभी समय चल रही हैं, जो अभी रिसेंटली इन्होंने बोया है और जो इसका यील्ड इनको महीने दो महीने में मिलने वाला है। वैसे आइए chamomile के बारे में हम थोड़ा आपको इंट्रोड्यूस कर दें। chamomile एक ऐसा पौधा है जिसका हम, जिसके फ्लावर को हम चाय में भी यूज करते हैं, हर्बल टी में यूज होता है, कॉस्मेटिक में यूज होता है। और chamomile के फ्लावर को निकालने के बाद जितना भी उसका बेस बचता है, कली बचती है, वो हम इसका पूरा हार्वेज को इसका तेल भी निकाल सकते हैं, जो कि मार्केट में आज की डेट में इसके तेल की कीमत चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार रुपये के जी है। हाँ, मार्केट में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव होता है, कभी तीस में भी हो जाता है, बट अगर एक एकड़ में तीन के जी से चार के जी हम ऑयल निकाल लें और तीन कुंटल चार कुंटल अगर हम सूखा फूल निकाल लेते हैं तो सूखे फूल की भी कीमत तीस हज़ार पैंतीस हज़ार रहती है। तो अगर एक तरह से एवरेज देखा जाए तो हमारा एक एकड़ में अगर अच्छी फार्मिंग किया जाए और किसी चीज़ की कोई कमी ना की जाए तो एक एकड़ में हम डेढ़ लाख रुपए का मुनाफा सिर्फ आठ महीने में कम, वो सॉरी, सिर्फ चार से पाँच महीने में कमा सकते हैं। अब आइए हम आपको दिखाते हैं मिल्क थिस्टल। इसको काला सोना भी कहा जाता है। ये काला सोना इसलिए है कि फार्मर के लिए ये बहुत लकी क्रॉप है। ये कांटेदार फसल है। ये फसल ज़्यादातर पहाड़ियों इलाके में ज़्यादा हुआ करती थी, मगर इस, इसके सीड के अंदर एक ऐसा बेस निकलता है आटे की तरह, जिसके अंदर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और ये ज़्यादा पाया जाता है। और मिल्क थिस्टल सबसे ज़्यादा कमज़ोर और किडनी हार्ट के लिए इसका और लीवर के लिए बहुत इसका यूज होता है।
लीवर वाले के लिए भी बहुत ही उपयोगी है।
मिल्क थिस्टल का टैबलेट बनता है, मिल्क थिस्टल बेबी फूड में भी पड़ता है। आइए सर, फिर से हरीश सर से हम थोड़ा सा पूछते हैं कि ये मिल्क थिस्टल की खेती में कैसे आपका इंटरेस्ट जगा।
देखिए, हम तो जंगल में कर रहे हैं, सच बोलिए तो।
हम्म, हम्म।
ये चारों तरफ हाथी हैं, यहाँ पर गाय हैं, बहुत सारे जानवर हैं, सच बोलिए तो।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो जिसके लिए हमने जानबूझ करके राजेश जी को बोला कि कुछ कांटेदार फसल हमें बताइए, जिसके लिए हमने शतावरी, नेपाली सतावर कर रहे हैं और ये मिल्क थिस्टल स्टार्ट किए हैं, फिर sarpgandha है हमारा, ये तीन तीन।
हाँ, हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ, हाँ। अच्छा, ये मिल्क थिस्टल में आप ये इसके अंदर जो प्रोडक्शन होगा उस प्रोडक्शन से आप यहाँ के फार्मर्स को ये फार्मिंग और आगे बढ़ाएंगे और करेंगे और फिर फार्मर से कलेक्शन करेंगे।
जरूर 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 एकदम।
आपका ये प्लान है ताकि यहाँ के किसानों की क्या अर्थव्यवस्था ज़्यादा अच्छी नहीं है क्या सर?
नहीं नहीं, बहुत ही ख़राब है, बहुत ही ख़राब।
अच्छा, ये West Bengal में फार्मर्स की जो व्यवस्था है, अर्थव्यवस्था है,
हाँ नहीं, कुछ जगह जैसे कि हम जिस रीजन में कर रहे हैं, ये जहाँ पर जो जगह है यहाँ पर फार्मर की अवस्था खूब अच्छी नहीं है।
कर रहे हैं। हम्म। फार्मिंग को लेकर के ख़राब है, उसको कुछ नया नहीं मिल रहा करने को।
हाँ जी हाँ जी। हाँ हाँ
तो आप ये जो फार्मिंग यहाँ सब करा रहे हैं, चार पांच तरीके की फार्मिंग, यहाँ के फार्मरों के लिए डेमो है ये आपका।
जी।
अच्छा, फार्मर सर आते हैं देखने?
हाँ, बहुत फार्मर आते हैं, बहुत कोई आ रहे हैं, देख रहे हैं कि कैसे करेंगे सर, कैसे, उन्हें हम लोग बता रहे हैं कि ऐसा ऐसा करना है, इस तरह करना है।
अच्छा अच्छा। हाँ। यस यस।
तो बहुत लोग इच्छुक हैं, बोल रहे हैं कि सर अगले साल हम लोग जो भी है आपसे हम जुड़ेंगे, करेंगे।
हाँ।
तो हम लोग भी उनको बोले हैं कि ठीक है, हम बीज आपको प्रोवाइड करेंगे, फर्टिलाइज़र देंगे, उनकी विधि बताएंगे, सब कुछ।
अच्छा अच्छा।
जहाँ तक है कि इस साल के अंत तक हमारे पास बहुत सारे फार्मर ऐड हो जाएंगे।
अच्छा अच्छा। अ, और सर ये जो आपने लैंड छोड़ रखा है ये किसके लिए?
ये हम लोग नेपाली सतावर करेंगे, उसी के लिए हम लोग बना रहे हैं इस जगह को।
अच्छा, ताकि खेत को छः महीने, जैसा कि मालूम है कि नेपाली सतावर वगैरह को ऑर्गेनिक बनाने के लिए हम छः सात महीने आठ महीने पहले से खेत में कुछ ना बोएं, तब कुछ चांसेज हैं कि हमारा ऑर्गेनिक बन सकता है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, पूरा ऑर्गेनिक एकदम। हाँ हाँ एकदम।
बट आपको तो इस खेत में तो हमें लगता है बीसों साल से कुछ नहीं पैदा किया गया है, कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं डाला गया है, तो इसमें तो और अच्छी यील्ड होगी।
नहीं नहीं, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है।
अच्छा सर आएँ और थोड़ा सा ये जो खेती आपने कराई है ये आ, काहू की खेती कराई है, ये भी खेती सर आपके यहाँ के लिए नई खेती है, न्यू खेती है, लोग इसको भी देखने आते होंगे ये क्या है, है ना।
हाँ जी, ये काहू की खेती है, एकदम नहीं है। हाँ जी। हाँ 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 हाँ।
बट यहाँ पे सर आपकी क्या पानी की प्रॉब्लम ज़्यादा है क्या?
हाँ हाँ, पानी की बहुत प्रॉब्लम है। दूसरी बात ये बलुई मिट्टी है, बलुई मिट्टी है जिसके लिए पानी रेसिस्टेंट रह नहीं पाती है, डायरेक्ट नीचे चल जाती है।
अच्छा अच्छा।
और फर्स्ट टाइम हम कर रहे हैं तो धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता बन जाएगी सब कुछ।
अच्छा अच्छा, फिर भी धीरे धीरे हाँ हाँ। ठीक है सर, इसमें स्प्रिंकलर का आप यूज़ ज़्यादा करें।
हाँ जी हाँ जी।
देखिए फिर भी जैसा कि आपने प्लांटेशन किया है, बहुत अच्छा प्लांटेशन है। और सर ये जो फसल आपने इसमें की है ये क्या है?
ये ashvgandha है पूरे।
ashvgandha है। ये ashvgandha है आपका, ये पूरा आपका ashvgandha है।
हाँ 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 हाँ, पूरा निकल चुका है देखिए।
अच्छा, और सर आगे चलते हैं, आगे जो फसल दिख रही है ये फसल आपकी क्या मतलब इसमें आपने काहू कराया है, काहू के साथ साथ आपने akarkara भी कराया है और ashvgandha भी कराया है।
और ashvgandha भी है। हाँ जी,
ये देखिए सर के यहाँ ashvgandha का जर्मिनेशन देखिए कैसा हुआ है, बहुत ही अच्छा ashvgandha का जर्मिनेशन हुआ है।
भर्ती है ashvgandha.
इसकी जड़ निकाल करके अच्छे से ड्राई की जाएगी और ड्राई करने के बाद जो बाज़ार की मांग है उस मांग को पूरा की जाएगी। और यहाँ की खेती जो भी है ये नई खेती है, यहाँ के लिए बिल्कुल नई खेती है। जितनी भी खेती यहाँ पे आपको हम दिखा रहे हैं, इंट्रोड्यूस कर रहे हैं इस छोटे से वीडियो में, यहाँ के लिए नई खेती है। और आशा करते हैं कि और भी हमारा प्लान है कि यहाँ पे हम 10 से 15 मेडिसिनल और 4 से 5 एरोमेटिक फार्मिंग को हम यहाँ पे रन करेंगे, क्योंकि सर का प्लान लगभग 150 एकड़ से ऊपर का है। यहाँ पे बहुत सारे किसानों के साथ काम करके उनके साथ फ़ार्मिंग करना है इनको। ये देखिए सर ने, आपने सर अच्छा प्लान किया है <laughs> ये।
ये देखिए, ये हमारी काहू है और ये ashvgandha है बड़ी बड़ी पूरी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ।
हाँ और आपको akarkara भी दिखा दूँ मैं थोड़ी आगे जाके।
हाँ akarkara, ये akarkara है।
ये देखिए, ये akarkara है, ये akarkara है,
अच्छा अच्छा, आपने akarkara भी किया, काहू भी किया, ashvgandha भी किया।
ये akarkara है। हाँ जी,
अगर थोड़ी पानी की अच्छी सुविधा हो जाए तो मेरा मानना है कि सर आप three multi multi layer farming आप इसमें करके आप एक स्पेशल डेमो ये भी दिखा सकते हैं।
हाँ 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 हाँ, ज़रूर ज़रूर ज़रूर।
तो ये सर, और आगे सर देखते हैं, ये आपने ये जो अभी तो ये आपने chamomile यहाँ लगा रखा है, फिर ये थोड़ा सा लेट वैरायटी के लिए आपने लगाया है कि फूल की डिमांड कुछ आगे होती पीछे होती है, तो आप थोड़ा यहाँ के क्लाइमेट के लिए आप थोड़ा लेट और लगाएँगे, इसका भी रिजल्ट देखेंगे, क्योंकि आपको तो प्ला पता है कि अगर इसका फूल सही नहीं निकलेगा तो इसका हम तेल निकाल लेंगे।
हाँ जी हाँ जी, हाँ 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 हाँ, तो इसके लिए हम chamomile की नर्सरी। हाँ जी हाँ जी, देख रहे हाँ एकदम।
तो ठीक है सर, आपका ये भी प्लान सही है। ठीक है सर, वैसे आप यहाँ जो फार्मिंग कर रहे हैं उसके बारे में कुछ बताएँगे, किसके थ्रू कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं?
देखिए, ये तो हम कर रहे हैं, Rajesh Trivedi बोल करके हैं हमारे लखनऊ से, रायबरेली से रहते हैं।
हम्म, यस सर।
उनके द्वारा ही नेट के द्वारा पता चला, बातचीत हुई और आज करीब छः महीना से हम उनसे जुड़े हुए हैं और बहुत अच्छा हमें सब कुछ मिल रहा है। जैसा भी हो सजेशन चाहिए या फिर नई नई बीज हो, हर चीज़ की सुविधा।
अच्छा,
दूसरी बात, सेल के लिए भी हमें जहाँ भटकना नहीं पड़ेगा, टोटल अच्छे अच्छे सेल्समैन से हमें बात करवा रहे हैं, तो सब कुछ अच्छा चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं।
तो आप ये छोटी सी फार्मिंग से संतुष्ट हैं?
ज़रूर।
क्योंकि सर हमें तो लगता है कि यहाँ हज़ारों एकड़ ज़मीनों पे ऐसा हरा भरा एरिया कहीं नहीं दिखेगा जैसा आपने यहाँ पे बना दिया है।
हाँ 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 हाँ,
बिल्कुल
कोशिश कर रहे हैं कि और बढ़ाएँ ऐसे।
kaju की गाछ के अंदर ये medicinal farming एक, एक अपने में, एक अपने में बहुत बड़ी चीज़ है सर यहाँ के लिए। वेरी थैंक यू सर। और ये वीडियो आप लोग देखिए, कुछ सीखिए सर, और इसको लाइक करिए और इसको सब्सक्राइब करिए। और इस वीडियो के थ्रू अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ हरीश सर का नंबर है, आप उस नंबर पे कॉल करिए। सर आप अपना प्लीज़ नंबर बताएंगे?
हमारा नंबर nine six seven nine four one two eight nine zero.
Nine zero. और मेरा नंबर है इक्यानबे चालीस बानबे सत्तासी जीरो तीन, Rajesh Trivedi फ्रॉम लखनऊ। ठीक है sir, okay, very thank you sir.